तो ये है स्वर्णिम इतिहास से निर्मित हमारा प्यारा भारत। अगर हम इंडिया को एज अ स्टेट देखें, एक राज्य के तौर पर देखें, पूरे देश को एक राज्य के तौर पर देखें, तो किसी भी राज्य की एक राज्य व्यवस्था होती है, उसकी एक कार्य प्रणाली होती है। जैसे देश को चलाने के लिए हमारे यहाँ एक संविधान है, नेता मंत्री हैं, आईएएस हैं, आईपीएस हैं, पीसीएस ऑफिसर्स हैं, तो एक पूरा स्ट्रक्चर बना हुआ है देश को चलाने के तरीके में। उसी तरह अगर आप स्टेट ऑफ पाकिस्तान देखेंगे तो उनके यहाँ भी राज्य को चलाने का स्ट्रक्चर बना हुआ है। स्टेट ऑफ बांग्लादेश देखेंगे तो यहाँ भी राज्य को चलाने के लिए कुछ स्ट्रक्चर बना हुआ है। लेकिन इन सब में एक खास बात जो आपको मिलेगी, ये जो पूरा इंडियन सब कॉन्टिनेंट है, ये पूरा जो इंडियन लैंड मास है, इसका जो स्ट्रक्चर है ना काम करने का, चाहे वो दूसरा देश ही क्यों ना हो, पाकिस्तान हो, बांग्लादेश हो, नेपाल हो, इंडिया हो, ये आप पाएंगे कि ओवरऑल राज्य व्यवस्था चलाने की जो तरीके हैं, जो कार्य प्रणाली है, वो आप पाएंगे कि सभी जगह मोर और लेस सेम ही है। तो उसी प्रकार जब हम इतिहास में जाएंगे तो, तो सवाल है इतिहास में कितना पीछे। आज 21वीं शताब्दी चल रही है तो आज से आप माने तो आज से 2200 साल पहले कह लीजिए कि सेकेंड सेंचुरी बीसी की बात हम कर रहे हैं, और सेकेंड सेंचुरी बीसी से हम बात करते हुए आएंगे लगभग फर्स्ट से सेकेंड सेंचुरी एडी तक। तो वो जो तीन चार सौ साल का एरा है, आज से लगभग 2000 या 2200 साल पहले कह लीजिए, तो ये जो तमिलनाडु है, ये आपको यहाँ पर कर्नाटका है, केरल है, आंध्र प्रदेश है, तो वहाँ चीज़ें इस तरीके से नहीं थी, बस ये एक लैंडमास था, एक भूमि का भाग था ऐसे समझ लीजिए। और यहाँ पर चोला थे, यहाँ पर चेरा थे, यहाँ पर पांड्या थे। तो जिस तरह मैंने पूरे देश को आपको समझाया कि कार्य करने की जो कार्य पद्धति और कार्य प्रणाली आपको सभी इंडियन सब कॉन्टिनेंट में सेम दिखेगी, उस समय भी कुछ ऐसा ही था। यहाँ पर जब मैं पांड्या की बात करूंगा, मैं यहाँ चोल की बात करूंगा, मैं यहाँ चेरा की बात करूंगा, तो यहाँ आपको समझना होगा कि उस जमाने में ये टोटली एकदम अलग देश था। फॉर एग्जाम्पल जैसे देखिए तमिलनाडु में यहाँ एकदम लोग तमिल बोलते हैं, यहाँ मलयालम बोलते हैं, तेलुगु बोलते हैं, तो इनका आपस में लैंग्वेज और काम के पद्धति को अगर हम आज देखें तो कोई कनेक्टिविटी नहीं है, मतलब लोग जो है एक दूसरे से एसिमिलेटेड नहीं है बहुत ज़्यादा। लेकिन उसी चीज़ को अगर हम 2200 साल पहले देखें तो लोग तब भी एसिमिलेटेड नहीं थे। आखिरकार वही चीज़ तो चला आ रहा है पीढ़ी दर पीढ़ी, तब भी एसिमिलेटेड नहीं थे। लेकिन जो काम करने का तरीका है, जो राज्य और राज्य व्यवस्था है, वो मोर और लेस सेम थी, सिमिलर थी। तो उसी बात को हम देखेंगे कि उस समय जो ऑफिसर्स होते थे अलग-अलग काम के लिए, उनको हम क्या-क्या कहते थे। और सेरा, सोला, पांड्या, ये जो हैं इनके अलग-अलग जो ऑफिसर्स होते हैं उनके नाम को ही हमको देखना और समझना होगा। तो वो थोड़े से नाम आपको क्लिष्ट लगेंगे, तो वही चीज बेसिकली इसमें आपको देखना और समझना है। तो है क्या, उस वक्त जो एडमिनिस्ट्रेशन चल रहा था, जो राज्य व्यवस्था थी, उस समय के कुछ ऑफिसर्स हुआ करते थे, या फिर ऐसा कह लीजिए उस समय उस ऑफिसर का कोई पद होता था। जैसे आज कोई आईपीएस ऑफिसर है तो एक आईपीएस एक रैंक है, आईएएस एक रैंक है, आज की हम भाषा में समझें तो उस समय वो जो पद हुआ करते थे तो वो थोड़े से दो चार वही मेन टर्म्स हैं जो आपको लर्न करना होगा। तो Chiefdoms in Tamilakam, तमिलकम में मुखिया तंत्र, उस बात को हम यहाँ समझेंगे। MHI 04 POLITICAL STRUCTURES IN INDIA, भारत में राजनैतिक संरचनाएँ, उसका ये यूनिट वन है। ये यूनिट वन जो प्री स्टेट टू स्टेट है ना, राज्य से पूर्व से राज्य तक, तो ये वाला टॉपिक आपको इसमें कवर होता हुआ मिलेगा। ये जो तमिलकम वाला टॉपिक है वो यूनिट वन का पार्ट है। जब आप यूनिट वन अपना बुक खोलेंगे तो वहाँ पर आपको ये देखने के लिए मिलेगा। बाकी का यूनिट टू आप देखिए, टेरिटोरियल स्टेट्स टू अंपायर, इसमें empire building in the age of Buddha, Buddha के समय राज्यों के निर्माण कैसे हुआ, वो एक प्रमुख टॉपिक है जो आपको देखने के लिए मिलेगा, जिसपे वीडियो लेक्चर ऑलरेडी अवेलेबल है, जो आपको चैनल के प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। बाकी का देखिए जो यूनिट थ्री यूनिट फोर है, यूनिट फोर में तो मैं बहुत ज्यादा नहीं कहूंगा, यूनिट थ्री से एक क्वेश्चन जो और एक्स्ट्रा बन सकता है वो नेचर ऑफ स्टेट होगा, या तो सातवाहन स्टेट के बारे में आपसे पूछेगा या तो कुषाण स्टेट के बारे में पूछेगा। तो यूनिट थ्री में आपको बस एक टॉपिक और पढ़ना होगा, नेचर ऑफ सातवाहन स्टेट और नेचर ऑफ कुषाण स्टेट। तो एग्जाम में आपको पहला क्वेश्चन MHI 4 में इन्हीं चार टॉपिक से देखने के लिए मिलेगा, या तो तमिलकम से आपसे पूछ देगा, या फिर empire building in the age of Buddha से पूछ देगा, या nature of state of Kushan पूछ देगा, या फिर सातवाहन के बारे में पूछ देगा। तो इन्हीं चार क्वेश्चन में से मुख्यतः कोई एक आपको पेपर में देखने के लिए मिलेगा। और एक चीज मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा, प्लीज मेरे किसी भी लेक्चर को कान में हेडफोन लगा के बस बैठ गए और सुन रहे हैं कि क्या चल रहा है, इसको मुरारी बापू की कथा की तरह मत सुनिएगा। पेन एंड पेपर लेके जो पॉइंट्स मैं बता रहा हूँ वो नोट करिएगा, वरना आप वीडियो लेक्चर देख लोगे, आप समझ में ही जाओगे और एग्जाम में आप आंसर कुछ नहीं लिख पाओगे, क्योंकि जो मैं बता रहा हूं उनको आप सही शब्दों में कन्वर्ट करके एग्जाम में अगर आप नहीं लिखोगे, जो की टर्म्स हैं अगर आप, आप उन की टर्म्स का यूज नहीं करोगे तो एग्जामिनर आपको नंबर नहीं देगा। तो इन्हीं बातों को हम देखेंगे और समझेंगे। आप Delhi Bytes की पेड मेंबरशिप भी ले सकते हैं। पेड मेंबरशिप लेने के लिए DBMHI ये कोड लिखकर इस नंबर पर व्हाट्सएप करना होगा। एक मिनिमम अमाउंट ऑफ पेमेंट करना होगा। पेमेंट के बाद आपके एग्जाम स्ट्रेटेजी और प्रिपरेशन रिक्वायरमेंट्स को देखते हुए, जैसे ये वीडियो लेक्चर है, सिमिलरली आपको एक्स्ट्रा आपके एग्जाम्स के लिए 15 to 16 extra video lectures in total आपको प्रोवाइड किए जाएँगे। तो जिन भी कैंडिडेट्स को बेटर मार्क्स, बेटर प्रिपरेशन के लिए ये मेंबरशिप लेना हो, वो ये कोड लिखकर इस नंबर पर व्हाट्सएप करें। बाकी मेंबरशिप क्या है, उसके टर्म्स कंडीशन क्या है, लेक्चर्स कैसे मिलेगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दिया हुआ है, आप देख सकते हैं, तो मेंबरशिप डिटेल में आपको समझ में आ जाएगा। नमस्कार, मैं अभिलाष कुमार सिंह। आप मेरे से इंस्टाग्राम पर भी जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, या फिर ये यूजर आईडी आप इंस्टाग्राम पर सर्च करिए। और हिस्ट्री के और लेक्चर्स देखने के लिए चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए। उस प्लेलिस्ट में आपको MHI History IGNOU वाला प्लेलिस्ट मिलेगा।
इस प्लेलिस्ट में बाकी के सभी आपको MA History के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पर लेक्चर आपको मिल जाएंगे। ओके, तो सबसे पहली बात जो हिस्ट्री में उठती है वो ये कि किसी भी टॉपिक के रिगार्डिंग हम बात कर रहे हैं या किसी भी अंपायर या साम्राज्य के एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर को हम समझ रहे हैं, तो सबसे पहले ये समझना जरूरी होता है कि वो समय खंड काल कौन है, वो कौन से एरा, किस समय की बात हो रही है। तो सबसे पहले हम इस बात को सम, समझते हैं। तो देखिए, जो तमिलकम है उसके बारे में हमको थर्ड सेंचुरी बीसी से अशोकन एडिक्ट्स मिले हैं, वहां से हमको ये इंफॉर्मेशन मिलती है कि तमिल चीफडॉम्स होते थे Ceras, Cholas, pandyas के समय। तो उसी तरह उस बात को प्रमाणित करने के लिए, जैसे उस समय संगम एज हुआ करता था, तो संगम एज में जो तमिल हीरोइक लिटरेरी कंपोजिशंस आपने सुन रखा होगा, पोएट्री, उसमें से हमें इंफॉर्मेशन मिलता है। तमिल ब्राह्मी लेवल इंस्क्रिप्शन से मिलता है, ग्रीसो रोमन जियोग्राफर्स, इस पर एक वीडियो लेक्चर अवेलेबल होगा, पॉटलेमी और प्लेनी उनके अकाउंट से मिलता है। तो बेसिकली ऐसा माना जा रहा है कि जो टॉपिक मैं आपको अभी ये समझा रहा हूं कि तमिल चीफ्डॉम्स, तमिलकम क्या थे, ये बेसिकली सेकेंड सेंचुरी बीसी से थर्ड सेंचुरी एडी के बीच में एग्जिस्ट करते थे। देखिए, सेम चीज मैंने हिंदी के स्टूडेंट्स के लिए भी उनके काम को आसान करते हुए समझाने की कोशिश की है। आपसे हिंदी के छात्रों से ये अनुरोध है कि आप आपको बीच में जगह जगह बहुत से ऐसे टॉपिक्स या फ्लो चार्ट में ऐसी चीजें देखने के लिए मिलेंगी जो टर्म्स मैंने इंग्लिश में यूज किया है, लेकिन उन सभी के हिंदी टर्म्स मैंने इंश्योर किया है कि मेरे वीडियो लेक्चर्स में अवेलेबल हों, तो ईजिली हिंदी के स्टूडेंट्स भी साथ साथ चल के मैनेज कर सकते हैं। ओके, तो ये है Delhi Bytes का, यानी कि मेरा खुद का एक्सक्लूसिव क्रिएशन। जैसा कि मैं आपको बताता हूँ, हिस्ट्री को समझ, समझने समझाने का मेरा तरीका अलग होता है। मैं पूरे टॉपिक को फ्लो चार्ट में कन्वर्ट कर देता हूँ, जो कि आपको किसी भी और बुक में, कितनी बड़ी ऑथर का बुक पढ़ लीजिए, इस तरह से हिस्ट्री को समझाते हुए आपको किसी और बुक में देखने के लिए नहीं मिलेगा। तो सेम टॉपिक जब आप अपने बुक में पढ़ोगे तो आपको बहुत ही क्लिष्ट दिखाई देगा, बहुत ही कठिन दिखाई देगा, बात समझ में नहीं आएगी कि वो जगह जगह क्या लिखा हुआ है और वो कौन से की टर्म्स हैं जिनको हम एग्जाम में यूज करें तो हमको अच्छे मार्क्स मिल जाएं। और ये फ्लो चार्ट देख के आप समझ लेंगे और इसके बाद अपना बुक रीड करेंगे आप, तो आपको बहुत स्मूथली टॉपिक समझ में आ जाएगा। ऐसा होगा ना कि जैसे कोई हल्का खाना होता है ना कि मुंह के अंदर डाला तो सीधा पेट के अंदर चला गया, तो वैसे ही कुछ ये है। आप यहाँ फ्लो चार्ट देखिए और उसके बाद जैसे ही आप बुक पढ़ोगे आपके माइंड में जाएगा और सीधा आपको पूरा टॉपिक समझ में आ जाएगा, सेट हो जाएगा कि बेसिकली इस टॉपिक में हो क्या रहा है। तो देखिए, तीन अलग अलग राज्य थे, Ceras, Cholas, pandyas. कुछ ऐसे समझ लीजिए, इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश। और एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर की बात हो रही है तो यहाँ पर जो एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर के नाम है तमिलकम में, वो किलार, वेल्लिर, वेंतार, ये तीन इंपॉर्टेंट नाम है जो आप ध्यान रखेंगे। ओके, तो पॉइंट ये है कि तीन अलग अलग छोटे छोटे कह लीजिए राज्य थे, Ceras, Cholas, pandyas. तो इसमें जो चीफडॉम्स थे तमिलकम में, तमिलकम में मुखिया तंत्र जो था, जो चीफटेंस थे, बेसिकली जो इनका एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर था, जो इनकी कार्य करने की पद्धति थी, जो इनकी कार्य प्रणाली थी, जो ऑफिसर्स पूरे एडमिनिस्ट्रेशन को देखते या चलाते थे, वो तीन भागों में बटे हुए थे। एक थे किलार, दूसरा थे वेल्लिर, तीसरा थे वेंतार। तो इन तीनों का अलग अलग काम था। तो पुराने समय में होता क्या था कि भाई आज की तरह नहीं है कि अलग अलग तरह का व्यवसाय है, कोई ट्रेड कर रहा है, कोई ट्रांसपोर्ट में है, कोई कम्युनिकेशन में है, उस समय इस तरह तो होता नहीं था। पहले या तो लोग जंगल में जाते थे, जंगल से खाने का आइटम लाते थे, या फिर जानवरों को मारते थे, या फिर छोटा सा कोई एडमिनिस्ट्रेटिव एरिया होता था जहां पर राजा या मुख्य जो मुखिया या सरदार कह लीजिए बैठता था, तो उसके अंदर सेना के और कुछ एडमिनिस्ट्रेशन के लोग काम करते थे। तो जो जॉब का स्ट्रक्चर है वो भी बहुत लिमिटेड था। तो उसको कुछ इस तरह से समझें तो जो किलार वाले होते थे ये बेसिकली हंटर चीफ थे, हंटर चीफ थे। तो बेसिकली ये शिकार वगैरह से, जानवरों के शिकार संग्रहण, इस तरह का काम को ये देखते थे, हंटर चीफ्स थे बेसिकली। वैसे ही थे वेल्लेर, ये बेसिकली हिल एरिया के एडमिनिस्ट्रेशन देखते थे, पहाड़ी इलाकों के, जैसे उन एरिया में जो भी चोटी वाले एरिया हुआ करते थे, क्योंकि जैसे मान लीजिए जो भी पहाड़ी इलाके हैं वहाँ जंगल है, वहाँ अलग जो है वातावरण है, वन व्यवस्था है, तो उसकी अलग रिसोर्सेज हैं, तो उसको मॉनिटर करते थे वेल्लेर। और जो वेंतार होते थे बेसिकली ये मेन एरिया, कोर एरिया, ये वो रूल करते थे। अगर मैं इसको कुछ तरह डिवाइड करूं आज के हिसाब से तो कह लीजिए कि ये हो गए आपके आईएएस और ये हो गए इंडियन फॉरेस्ट सर्विस वाले, और ये हिल एरिया वो हो गए जैसे मान लीजिए आज यूनियन टेरिटरी है, चंडीगढ़ है, तमाम अलग प्रदेश है जहां एक कॉमन व्यवस्था नहीं होती है, तो हिल्स के लिए हमने अलग काउंसिल बना रखे हैं इंडिया में, इंडियन गवर्नमेंट ने भी कुछ वैसा बना रखा है। तो कुछ वैसा सा ही स्ट्रक्चर आपको आज से बाईस सौ साल पहले देखने के लिए मिल रहा है तमिल में। तो सारा का सारा पॉइंट यही है कि किलार ये टर्म आपको याद रखना है, वेल्लिर आपको याद रखना है, वेंतार आपको याद रखना है। इनका काम क्या था, वेंतार बेसिकली जो कोर एरियाज को रूल करते थे, वेल्लिर बेसिकली हिल चीफ्टेंस थे, किलार बेसिकली हंटर चीफ्स थे। और फ्लो चार्ट में देखिए मैंने समझाया है कि Chiefdoms in Tamilakam, इसीलिए मैंने एरो का स्ट्रक्चर ऊपर रखा है क्योंकि तीनों जगह सेम चीज फॉलो हो रहा है, सेरा, सोला, pandyas. काफी देर तक बैठ के मैंने इसको अपने माइंड में सोच के डिजाइन किया था कि कैसे फ्लो चार्ट में सारी बातें एक जगह बैठ जाएं। तो फिर ये चीफ्टेंस जो सरदारी व्यवस्था थी तमिलकम में, मुखिया तंत्र में जो कार्य प्रणाली थी, तो टोटल बेसिकली इतना ही है ये। तो है क्या कि एग्जाम में इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन आ जाए तो ये सब जो मैंने यहाँ लिख कर अटैच कर रखा है तमिलकम में, ये सब कुछ नोट्स लिखा, ये लिखा इंग्लिश के स्टूडेंट से मान लीजिए इनिशियल इंट्रोडक्शन ब्रीफिंग में तमिलकम के ये कुछ नोट्स लिखे आपने। नोट्स लिखने के बाद आप क्या करेंगे कि जो कुछ भी मैंने यहाँ फ्लो चार्ट में लिखा है इसको आप थोड़ा सा समझा देंगे कि चीफ्टेंस होते थे, किलार होते थे, वेल्लेर होते थे, वेंतार होते थे, उन तीनों के अलग अलग काम थे और सेरा, सोला, पांड्या स्टेट एडमिनिस्ट्रेशन में कुछ इस प्रकार का काम होता था। तो इसी बात को जो कुछ भी यहाँ फ्लो चार्ट में दिख रहा है इसको आपको सेंटेंसेस में कन्वर्ट करना होगा। बाकी इस टॉपिक को आप थोड़ा सा बुक से पढ़ेंगे तो ओवरऑल आपको स्ट्रक्चर समझ में आ जाएगा। कीवर्ड्स मैंने निकाल दिया है, ये कीवर्ड्स, ये कीवर्ड्स आप अपने आंसर में लिखेंगे और जो मैंने इंट्रोडक्शन बताया उतना लिखेंगे। So this was all for this topic, this was all for this answer and this was all for this video lecture. Delhi Bytes पर आप कोई भी IGNOU के असाइनमेंट परचेज कर सकते हैं, सेम व्हाट्सएप नंबर पर आपको कॉन्टेक्ट करना होगा। और आप में से कोई भी बच्चा MA History में जब वो एडमिशन ले रहा है और MA History जब पास कर रहा है तो उसके बाद वो NET JRF का एग्जाम दे सकता है, NET JRF की तैयारी कर सकता है। उसको किसी को, उसकी किसी को प्रिपरेशन करना है या समझना है कि प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी क्या है तो लिंक्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए हैं। दो वीडियो लेक्चर में NET JRF की प्रिपरेशन के रिगार्डिंग मैंने बहुत डिटेल में एक्सप्लेन कर रखा है और किस तरह आपको मेरा गाइडेंस पेड मेंबरशिप के बाद मिलेगा। ओके गाइस, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दिया हुआ है। नेक्स्ट MA History के वीडियो लेक्चर के अपडेट के लिए आप उस व्हाट्सएप ग्रुप में जाकर जुड़ सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक टेलीग्राम ग्रुप का भी लिंक दिया हुआ है। सभी वीडियो लेक्चर के पीडीएफ और नोट्स आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएंगे। This was all for this lecture. Subscribe Delhi Bytes, stay tuned, stay updated, do comment your views. God bless you all and have a nice day.